दोस्तों, हमारे पौधों को अच्छी खाद, अच्छे fertilizer मिल जाए और अच्छी केयर मिल जाए तो वो पौधे दिन दुना रात चौगुना बढ़ते हैं, यानी बहुत ही तेज़ी से उनकी ग्रोथ होती है। तो ये मैंने fertilizer तैयार किया है। देखिए, इस, ये बहुत ही आसानी से हम अपने घर में बिल्कुल फ्री से बना सकते हैं। तो इसको मैंने कैसे तैयार किया, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो फ्रेंड्स, अपने चैनल grihavatika में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कोई भी प्लांट्स हो या फिर सब्जी वाले प्लांट्स हो, फूल वाले प्लांट्स हो, आउटडोर हो, indoor हो या परमानेंट प्लांट हो, कोई भी प्लांट्स को अगर हम अच्छे से केयर करते हैं, उसमें अच्छे से खाद पानी डालते हैं तो वो हमें रिजल्ट भी बहुत अच्छे से देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने ये टमाटर लगाया है और टमाटर में कितने ज़्यादा एक ही प्लांट्स हैं और उसमें कितने ज़्यादा फ्रूट्स आए हुए हैं। तो ऐसे छोटे-छोटे पॉट्स में मैंने लगा रखा है। तो इसको हमेशा फर्टिलाइज करती हूँ और जो फूल वाले प्लांट होते हैं उसको भी मैं हमेशा फर्टिलाइज करती रहती हूँ। हर पंद्रह दिन दस दिन पर इसमें fertilizer कुछ ना कुछ देती रहती हूँ, तो जिससे कि रिजल्ट हमें बहुत अच्छा मिलता है। हमेशा गार्डनिंग, गार्डन में फ्लावर खिले रहते हैं, सब्जियाँ हमें हार्वेस्ट करने को मिलती है। तो आज दोस्तों मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे ही fertilizer शेयर करूँगी जो कि बहुत ही आसानी से हम अपने घर में ही बहुत फ्री के fertilizer तैयार कर सकते हैं। और वो सारे हमारे जितने भी plants हैं, indoor आउटडोर, फूल वाले या सब्जी वाले, फ्रूट वाले, सबके लिए बहुत ही रामबाण काम करता है और फ्रूटिंग से भर देता है, फूलों से लद जाता है हमारा प्लांट्स। तो चलिए दोस्तों, इसको बनाते कैसे हैं वो सब मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैंने एक बाल्टी लिया है और ये बाल्टी मैंने दस लीटर का लिया है। इसमें पानी मैंने भर लिया आधा। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ सब्जियों के छिलके। ये देखिए, सब्जियों के मैं छिलके ले रही हूँ। तो ये हमारा छोटा सा परिवार है तो ज़्यादा सब्जियाँ नहीं निकल पाती, इसलिए तीन चार दिन की सब्जियाँ मैं इकट्ठा करके रखती हूँ और फिर एक साथ इसका fertilizer तैयार करती हूँ। तो देखिए, तीन चार पॉली बैग में मैंने इस तरह से रखा है। इसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन वाले fertilizer तैयार हो जाते हैं जो कि सारे सब्जियों में मिलते हैं। तो तीन चार दिन की जो सब्जियाँ रहती है उसमें हर तरह की सब्जियाँ होती है, गोभी, मूली, पालक, मेथी, छेमी के पत्ते और बहुत सारे इसमें पपीते, जितने भी सब्जियों के छिलके रहते हैं उस सब मैं ऐसे बटोर के रखती हूँ और फिर इसका डिकम्पोस्ट करके ऐसे खाद बनाती हूँ। इसको दो दिन तक मैं रखूँगी और दो दिन के बाद दोस्तों वो डिकम्पोस्ट हो जाएगा। और डिकम्पोस्ट होने के बाद मैं इन सारे फूलों वाले plants में या फिर सब्जी वाले plants में, जितने भी plants हैं उन सब में मैं इसको डालती हूँ। और ये देखिए रिजल्ट, मेरे छोटे-छोटे से plants हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे से, और उसमें फूल भी बहुत ही ज़्यादा है, गमले भी बहुत सारे छोटे-छोटे हैं। तो इस तरह से छोटे-छोटे पॉट्स में भी अगर हम घर के, घर में ही fertilizer तैयार कर लें फ्री का, ये सब्जियों के जो छिलके होते हैं बहुत आसानी से हमें अपने घर में तैयार हो जाते हैं। वैसे तो इसे हम कंपोस्टिंग भी करते हैं, आ, लेकिन कंपोस्टिंग करने की प्रक्रिया जो होती है वो दोस्तों तीन चार महीने लग जाती है, लेकिन ये हमें तुरंत रिजल्ट मिल दिखाता है। तो इसलिए ये कंपो, ये जो fertilizer है, सब्जियों के छिलके को पानी में दो तीन दिन तक डिकम्पोस्ट करके फिर बनाना, ये बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए दो दिन बाद मैं ये ये रिजल्ट दिखा रही हूँ। ये दो दिन बाद ये सारे जो है घुल से गए हैं, सारे इसके जो विटामिन्स, मिनरल्स, न्यूट्रिशन जितने भी हैं वो सब डिकम्पोस्ट होके इकट्ठा हो गए हैं। तो ये हमारा fertilizer बहुत अच्छा बन के तैयार हो गया है। इसमें बहुत तरह के छिलके हैं जिससे कि हमारे जो plants हैं उसमें सभी तरह के पोषक तत्व तो इससे मिल जाते हैं। तो चलिए इसको ये छान लेते हैं। तो छानने के लिए देखिए आप कोई भी बाल्टी ले सकते हैं, बर्तन ले सकते हैं, आप चाहे तो छन्नी से भी छान सकते हैं। मैं छन्नी नीचे छूट गया है, यानी मैं छत पर नहीं लेके आ पाई, तो इस तरह हाथ से ही इसको हटा देती हूँ। देखिए ये सारे हटाने के बाद ये छोटे-छोटे से जो छिलके रह गए हैं उसको भी हटा देती हूँ। आप चाहे तो इसके छिलके को डिकम्पोस्ट कर सकते हैं। मैं अपने जहाँ डिकम्पोस्ट करती हूँ सारे छिलकों को रखती हूँ सब्जियों के, वहीं पर इसको भी डाल दूँगी। और ये देखिए ये हमारा ये जो पानी है ये बहुत ही अच्छा डिकम्पोस्टिंग होके एक लिक्विड fertilizer बन के तैयार हो गया है। इसमें सारे न्यूट्रिशन भरपूर मात्रा में है। अब इसमें पूरी पानी डाल देती हूँ। और यहाँ पर मैंने देखिए ये करीब हफ्ता भर हो गया है मैंने ये स्ट्रॉबेरी का प्लांट लगाया था और उसकी तो वीडियो डाली ही थी। और इसमें मैं पानी डाल देती हूँ और ये ये डायरेक्ट इसमें नहीं डालना है क्योंकि इसमें बहुत तरह के छिलके थे, छिलके सब्जियों के छिलके थे, तो ये बहुत ही पावरफुल fertilizer बन के तैयार हुआ है। तो इसलिए इसको इसमें एक बाल्टी में पानी भर लेती हूँ, यानी इसको पूरा दस लीटर बना लेती हूँ। पाँच लीटर है बना हुआ है तो ये दस लीटर को मैं तैयार करती हूँ। उसके बाद मैं अपने पौधों में दूँगी। तो पौधों में कैसे देना है दोस्तों, उसमें जितने आपके गमले का साइज़ है उसके अकॉर्डिंग देना है। छोटे गमले हैं तो आप छोटा मग से पानी दे, बड़ा है तो एक मग बड़ा से दे, इस तरह से। तो देखिए मैंने भर लिया है। और ये यहाँ मेरा स्ट्रॉबेरी का प्लांट है। स्ट्रॉबेरी के प्लांट में देखिए ये मेरा छोटा सा एक बिल्कुल एक मग है, उसी से मैं डाल रही हूँ। तो जहाँ स्ट्रॉबेरी के प्लांट में बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं एक छोटा मग है तो एक एक मग ऐसे बड़ा सा मेरा लंबा सा ये पॉट्स है, उसमें तीन चार plants लगा हुआ है, उसमें मैं इस तरह से डाल देती हूँ। तो ये
इस तरह दोस्तों ये जो घर में हमने तैयार किया है सब्जियों के छिलकों से बना ये लिक्विड fertilizer, ये सभी plants में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और यहाँ पर देखिए ये हिबिस्कस का डबल हिबिस्कस का देसी वैरायटी का हिबिस्कस है और ये भी अभी कितने अच्छे से ब्लूम कर रहा है। तो सारे देसी हिबिस्कस एक दो एक दो ऐसे ही हमेशा खिलते रहते हैं। तो इन सब में भी मैं डाल दे रही हूँ दोस्तों। यहाँ पर देखिए ये हाइब्रिड हिबिस्कस है और यहाँ पर आधा मैंने स्ट्रॉबेरी में डाल दिया है और आधा मैं इसमें अपने हिबिस्कस के plants में डाल रही हूँ। और भी बनाकर इस तरह सब्जियों के छिलकों में भी मैं डाल सब्जियों के plants में भी डालती रहती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हिबिस्कस के plants में सारे डाल रही हूँ। इसमें बहुत सारी कलियाँ बनी हुई हैं तो ये सारे अब जब कलियाँ बनी हुई हैं तो ढेर सारे इसमें जल्दी से फूल खिल जाएँगे। जब कलियाँ बनती है तो ये ग्रोथ तेज़ी कर देता है। इस तरह दोस्तों हम अपने घर में कचरे में डालने से अच्छा है कि सब्जियों के छिलकों को अपने plants में दे और उनकी ग्रोथ को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ उनकी हो। तो दोस्तों इस तरह fertilizer मैंने तैयार किया है सब्जियों के छिलकों का, बहुत ही आसानी से बन जाता है और हमारा ये प्लांट भी फूलों से लग जाता है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।